भिवाडी को जिला बनाने की मांग लगतार जोर बगड़ती जा रही है। जिसको लेकर भिवाडी की सबी सामाजिक वैधार्मिक संस्थाइं बारी बारी से धरना प्रदर्शन कर वे पैदल मार्च निकालकर मुख्य मंत्री के नाम अलग-अलग प्रशासनिक अधिकारियों क को ग्यापन दिये जा रहे हैं। साथ ही भिवाडी को जिला बनानी की पुर्जोर मांग भी ही जा रही है। इसकी तहट मंगलवार को जिला बनाओ संगर्श समीती की बैनर तले इंडियन मैडिकल एसोसीशन भिवाडी शाखा व्यवापार मंडल ने मिलकर पैदल मार्च न के नारे भी लगाए गए। दिये गए गयापन में बताया गया है कि जब मुख्यमंद्री के द्वारा 19 जिलों की घोशना की गई थी तो उसमें पहले भिवाडी को जिला बनानी की पूरी संभावनाई लग रही थी। लेकिन अचानक से भिवाडी का नाम भी नहीं आना अ अपने आप में एक आश्चर्रे की बात है क्योंकि बिवाडी हर लिहाज से जिला बने के सभी माप डड़ों को पूरा करता है यहाँ पर 4,000 से जादा छोटी बड़ी उध्योगी काईया है और सालाना 10,000 करोड से भी जादा सरकार को रिवेन्यू चाता है जिला स्तर के सभ भी कारयले यहाँ पर पहले से ही मौचूद हैं केवल प्रशासनिक दिस्टी से जिली की घोशना ही ब्याकी रह गई है बिवाडी के लोगों को छोटे-छोटे कामों के लिए अलवर के चक्कर लगाने पड़ते हैं जो बिवाडी से अलवर की दोरी 90 किलोमीटर होने से समय और पैसा दोनों ही बरबाद होता है। आज हमने आश्यना विलेज के गेट पर इखटा होकर जिसमें में आज का ओर्गनाइजेशन आईयमें भीवाडी कर रहा है और आश्यना विलेज के रिजजेंट और बाकी और सोसाइटी जो हमारी संस्ताइं जुड़ी होई हैं उनके प्रतिनी दी आए हुए हैं वो सब मि इस्त्रस चर्चा की और रूपरेखा तैयार की उसी के संदर में यहां से निकल कर हम बेड़ा ओफिस में बेड़ा के सीयो साब को ये ग्यापन देंगे मुखमंत्री जी के नाम से और भिवाडी को जिला बनाने के लिए और ये संगर्स हमारा लगातार लंबे टाइम तक च अस्सेशन विवाडी की मोबाइल अस्सेशन और अन्य व्यापारी संगठने जैसे रेडिमेट गार्मेंट अस्सेशन इन सबने मिलकर कल सुबह ग्यारे बजे शाम बठी का में खटे होंगे इस बिसे पर चर्चा करेंगे इस मुहिम को समर्तन देंगे और साथ में अपने- अपने लेटर हैड पर मुखमंत्री जी के नाम यापन देंगे विड़ आउफिस में पहुंचकर